Hello, welcome to learn with Varsha. So आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ 1500 क्वेश्चन सीरीज ऑफ general science जो कि NCERT बेस्ड है एंड आपके सारे competitive exams के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आज इसका पार्ट 1 जो है मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। सो, ये जितने भी क्वेश्चंस जो मैंने यहाँ मेंशन किए हैं वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी previous year paper से उठाए हुए हैं, बट उसकी जो एनालिसिस मैंने आपको दी है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप इस एनालिसिस से ही समझ सकते हैं कि इस एनालिसिस से ही आपको 15 टू 20 क्वेश्चन सिर्फ इस पार्ट 1 से देखने के लिए ज़रूर मिलेंगे। सो, पहला क्वेश्चन क्या है? The medicine paracetamol is. So paracetamol क्या है? ये आपके एनटीपीसी के previous year, uh, क्वेश्चन पेपर का ये क्वेश्चन है एंड इसमें आपको चार ऑप्शंस दिए गए थे। First is analgesic, second is antipyretic, third is analgesic या फिर एंटीपायरेटिक दोनों, एंड फोर्थ क्या था? A non steroidal anti inflammatory drug. So इसका जो राइट आंसर है वो क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है option number third, that is analgesic भी है पैरासिटामोल एंड इसमें थोड़ी बहुत एंटीपायरेटिक की एबिलिटीज भी होती है। तो कैसे होती है, क्या इसकी जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो मैंने यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, मैंने यहाँ प्रोवाइड किया है। तो एक्स्ट्रा बिट्स में मैं आपको वो सारी इंफॉर्मेशन दूंगी जो कि इस टॉपिक से रिलेटेड होगा और उसके ऑप्शंस भी कहीं कहीं पे ऑप्शंस से भी रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन मुझे इंपॉर्टेंट लगता है वो मैं आपको ज़रूर प्रोवाइड कराऊंगी। सो लेट्स डिस्कस कि पैरासिटामोल या फिर जिसको हम एसिटामिनोफेन कहते हैं वो क्या है, ठीक है। तो it is a common analgesic, a drug that is used to relieve pain. So basically एक पेन किलर है, ठीक है। It can also be used to reduce fever and some kinds of headache. तो ये फीवर को भी थोड़ा बहुत कम करता है और इसके अलावा ये हेडेक जो है वो भी थोड़ा बहुत कम करने का काम कर सकता है पैरासिटामोल, ठीक है। So this make it's antipyretic, क्योंकि ये एंटीपायरेटिक, पायरेटिक मतलब क्या होता है? फीवर, ठीक है। तो एंटीपायरेटिक मीन्स जो फीवर को रिड्यूस करे, ठीक है, समथिंग दैट रिड्यूसेस फीवर, यहाँ पे मैंने मेंशन भी किया है। So it is used in many drugs that treat the flu and colds. तो ये बहुत सारे ड्रग्स में यूज होता है पैरासिटामोल, जो कि फ्लू एंड कोल्ड्स को ट्रीट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यूजफुल है। इसके बाद हम बात करते हैं the words acetaminophen and paracetamol both come from the names of the chemicals used in the compound N-acetyl para-aminophenol and para-acetyl aminophenol. तो समटाइम्स इसको हम और क्या बोल सकते हैं? APAP, क्योंकि इसका जो नाम है वो क्या है? N-acetyl para-aminophenol.
अब इसके बाद इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला देखते हैं। अच्छा, मैं आपको पैरासिटामोल किस तरीके से पूरा, अ, उसका जो फॉर्मेशन कैसे हो रहा है ये मैं आपको ज़रूर अभी दिखाऊंगी, ठीक है। उसके पहले हम ये देखते हैं कि इसका जो स्ट्रक्चरल फॉर्मूला है वो कैसा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे इसका स्ट्रक्चर बना है, ठीक है, यहाँ पे पूरा स्ट्रक्चर बना है। ये सारी चीज़ें मैं आपको अभी, अ, दिखाने वाली हूँ, आपको बहुत अच्छे से मैं इसको एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम इसकी प्रॉपर्टीज़ जो है वो एक बार देख लेते हैं। तो इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या क्या है देख लेते हैं। Molecular formula C eight H nine N O two, इसका जो मॉलिकुलर फॉर्मूला है वो क्या है, C eight H nine N O two. यही एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बनता है यहाँ पे कि पैरासिटामोल का अगर मॉलिकुलर फॉर्मूला पूछा तो आपको पता होना चाहिए कि पैरासिटामोल का जो मॉलिकुलर फॉर्मूला है वो क्या है, C eight H nine N O two, ठीक है, यहाँ पे लिखा भी हुआ है। इसके बाद इसका जो मॉलिकुलर वेट होता है वो है 151.16। ये इतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है मॉलिकुलर वेट याद रखना, बट फिर भी अगर आपको याद रहता है तो आपके लिए ही बहुत अच्छा होगा जानना। इसके बाद हम बात करते हैं इसके कलर की। इसका जो कलर होता है वो होता है वाइट कलर एंड इसका, इसमें जो ओडर होता है ओडर नहीं होता है, इट इज ओडरलेस। एंड अगर हम बात करते हैं इसके टेस्ट की तो थोड़ा सा ही बिटर होता है, ठीक है, स्लाइटली बिटर होता है। एंड इसके अलावा मतलब थोड़ा सा कड़वा होता है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं मेल्टिंग पॉइंट की, तो इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो होता है 169 से लेके 170.5 डिग्री सेल्सियस तक इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो वेरी कर सकता है। इसके बाद हम बात करते हैं इसका फॉर्मेशन किस तरीके से होता है पैरासिटामोल का। So let's see. अच्छा, उसके पहले मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे, अ, यहाँ पे मैं आपको मेंशन करने च-, जा रही हूँ कि इसका जो डिस्कवरी था पैरासिटामोल का वो किसने किया था। आपको एनटीपीसी का अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो या फिर किसी भी एक वन डे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो जिसमें जनरल नॉलेज के क्वेश्चन ज़रूर आएंगे, तो उसमें आपको डिस्कवरी के बारे में या इन्वेंशंस के बारे में एक क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलेगा। सो, आपको ये पता होना चाहिए कि आप जिस भी टॉपिक के बारे में पढ़ रहे हो, whether it is a medicine, whether it is any kind of device, आपको ये पता होना चाहिए कि उसका इन्वेंशन या फिर उसकी डिस्कवरी जो है वो किसने की है। सो, पैरासिटामोल की अगर हम बात करते हैं तो पैरासिटामोल की जो डिस्कवरी की थी वो की थी हरमन नॉर्थ्रोप मॉर्से, ठीक है। अगर हम बात करें, ये एक अमेरिकन केमिस्ट थे एंड टुडे उनको बोला जाता है he, he is known as the first जिन्होंने सिंथेसाइज्ड पैरासिटामोल जो है उसको डिस्कवर किया था। एक और इंपॉर्टेंट इनका एक्सपेरिमेंट था, that is electrolytic method of depositing semi permeable membrane.
और यही जो इनका जो कंट्रीब्यूशन था, इनका जो ये एक्सपेरिमेंट था, इसके कारण जो वेंट हॉफ की जो थ्योरी थी उसको वेरीफाइड किया गया था। वेंट हॉफ की थ्योरी के बारे में मैं आपको बाद में कभी डिस्कस करूंगी, बट अभी मेरा जो मेन फोकस है वो पैरासिटामोल को डिस्कस करना है। सो मैं पैरासिटामोल का स्ट्रक्चर जो है वो आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ। So let's see.
सो आप देख सकते हैं कि पैरासीटामोल को किस तरीके से फॉर्म किया गया है। यहाँ पे ये जो है ये बेंजीन है। अगर बेंजीन के ग्रुप में, बेंजीन का आपको फॉर्मूला तो पता ही होगा सी सिक्स एच सिक्स। अगर बेंजीन के फॉर्मूले में अगर ओ एच जो है वो ग्रुप अगर आ जाए तो वो फिनॉल बन जाता है। तो ये जो होगा ये क्या हो जाएगा, ये फिनॉल हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद एच एन ओ थ्री जो कि है नाइट्रिक एसिड, इसको पास किया गया। अगर फिनॉल में नाइट्रिक एसिड पास करोगे तो वो कन्वर्ट होता है पैरानाइट्रोफिनॉल और ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल में। यहाँ पे आप देख सकते हो ये इसका डायग्राम है, ठीक है। यहाँ पे OH और NO2 group भी आ जाएगा और ये वाला जो है, ये वाला जो स्ट्रक्चर होता है ये होता है पैरा, और ये वाला जो स्ट्रक्चर होता है तो ये होता है ऑर्थो। तो ये एक फॉर्मेशन है, या इसको बोल सकते हो आप नॉमेनक्लेचर है, जो कि आईयूपैक नेमिंग के बेस्ड पे है। अगर आप साइंस बैकग्राउंड से नहीं हो तो मैं आईयूपैक नेम, अ, अगर आप बोलो मुझे कि तो आईयूपैक नेमिंग मैं, अ, आपको समझा सकती हूँ। इसके बाद इसके बाद हम बात करते हैं कि ये जो है ये पैरानाइट्रोफिनॉल जो है उसके बाद ये कन्वर्ट रिड्यूस होगा और रिड्यूस होके ये पी अमीनोफिनॉल जो है उसमें कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे OH ग्रुप और NH2 जो है वो उसमें कन्वर्ट हो जाएगा, उस वो वाले ग्रुप्स आ जाएंगे। अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं फिर ये जब रिडक्शन होता है इसके बाद ये बनता है पैरासीटामोल। तो ये पैरासीटामोल का स्ट्रक्चर है, ठीक है। पैरासीटामोल का स्ट्रक्चर इसको मैं थोड़ा सा और क्लियर करके दिखा दूं कि पैरासीटामोल का स्ट्रक्चर कैसा होता है। पैरासीटामोल का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का होगा। लास्ट वाला जो हमें ऑब्टेन्ड होगा वो होगा N H C O C H three और यहाँ पे ओ एच ग्रुप है और यहाँ पे ये पैरा एसीटामोल मतलब पैरासीटामोल। ओके, पैरासीटामोल है जिसका molecular formula C eight H nine और एन ओ टू होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे C जो है वो सिक्स है क्योंकि बेंजीन है, तो यहाँ पे one two three four five six यहाँ पे C होंगे और यहाँ पे सिक्स सी है। इसके बाद प्लस ये वाला जो C है ये और ये, ये मिलके क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा सी एट। तो यहाँ पे जो, अ, कार्बन के जो एटम है नंबर ऑफ वो कितने हैं, एट है। यहाँ पे अगर हम हाइड्रोजन एटम को काउंट करें तो हाइड्रोजन एटम को हम कैसे काउंट कर सकते हैं, यहाँ पे, अ, यहाँ पे देखिए यहाँ पे कितने हैं, यहाँ पे फोर है और यहाँ पे ये लेके फाइव हो जाएगा और one two three four, one two three four है ना। यहाँ पे तो, कार्बन हो सकता है लेकिन यहाँ पे हाइड्रोजन नहीं होगा। यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे हाइड्रोजन की बॉन्डिंग दिख रही है हमको। तो यहाँ पे जो नंबर ऑफ हाइड्रोजन्स होंगे वो कितने होंगे, यहाँ पे काउंट करें तो एच फोर प्लस यहाँ पे, यहाँ पे कितने हैं फोर प्लस फाइव एंड यहाँ पे कितने हैं फाइव है, है ना। तो ये टोटल काउंट कितना हो जाएगा हाइड्रोजन का, एच नाइन। तो इसीलिए इसके मॉलिक्यूलर फॉर्मूला में सी एट और एच नाइन आता है और एन ओ टू तो यहीं से मिल जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे एन एक है, यहाँ पे ओ है और यहाँ पे भी टू एक और ओ है, तो एन ओ टू यहाँ से आपको मिल जाएगा। तो ये इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है। बेसिकली इस तरीके से इसका फॉर्मेशन होता है। अगर आपको इसके फॉर्मेशन में थोड़ा और डाउट है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स।
अब इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, दैट इज सेकंड क्वेश्चन। तो सेकंड क्वेश्चन में क्या आया था? सेकंड क्वेश्चन में ये प्रीवियस ईयर का एनटीपीसी का क्वेश्चन पेपर से ही उठाया गया क्वेश्चन है, जो कि काफी सिंपल क्वेश्चन था। The percentage of nitrogen in the air is about. तो परसेंटेज कितना है नाइट्रोजन का हमारे एयर में, ये क्वेश्चन पूछा गया था और ऑप्शन चार दिए गए थे। पहला ऑप्शन था 74%, सेकंड था 76%, थर्ड था 78% एंड फोर्थ ऑप्शन जो दिया गया था वो था 80%। तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए, आप सबको वैसे ही इसका आंसर तो पता ही होगा, इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए 78%। ठीक है, अब इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल एनालिसिस कर लेते हैं मेरे एक्स्ट्रा बिट्स में। ठीक है, देखिए यहाँ पे एक्स्ट्रा बिट्स में मैंने इंफॉर्मेशन दिया है कि air contains some gases, water vapour and dust particles. The gases in air are mainly nitrogen, oxygen and a small amount of carbon dioxide and many other gases. इसके जितने भी कंटेंट हैं वो मोस्टली जो मैंने लिए हैं वो है NCERT based. So don't worry about, uh, your examination preparation. यहाँ से अगर आप कंप्लीट करते हो अपना generalscience का सेक्शन, देन डेफिनेटली आपको यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं वो देखने के लिए ज़रूर मिलेंगे। So let's continue. However there may be some variations in the composition of air from place to place. तो कहीं-कहीं पे वेरिएशंस भी देखने को मिलता है। कैसे? क्योंकि पोल्स जो है वहाँ पे नियर द पोल्स अलग है थोड़ा सा वेरिएशन, इक्वेटर के साइड पे जो एयर का जो कंपोजिशन है वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है। सो, यहाँ पे एक, अ, लाइन दिया है कि it contains mostly nitrogen and oxygen. तो नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन जो है उसका जो कॉन्सेंट्रेशन है वो हमारे एटमॉस्फेयर में मेनली जो है वो एग्जिस्ट करता है। इसके बाद in fact these two gases together make up 99% जो है हमारे एयर का वो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन से मिलके ही बना होता है। इसके बाद हम बात करते हैं जो रिमेनिंग 1% है वो क्या है। तो रिमेनिंग 1% जो है वो एक्चुअली उसमें क्या-क्या होते हैं? उसमें होता है carbon dioxide and few other gases like water vapour है एंड डस्ट पार्टिकल्स। तो ये सारी चीज़ें रिमेनिंग 1% में आती हैं। इसके बाद अगर हम वाटर वेपर को थोड़ा सा एलैबोरेट करें तो वाटर वेपर अकाउंट्स फॉर रफली 0.25% ऑफ द एटमॉस्फेयर बाय मास। तो 0.25% जो है एटमॉस्फेयर का, अगर मैं मास वाइज बात करूं तो वो वाटर वेपर जो है वो होल्ड करके रखता है। इसके अलावा the remaining gases are often referred to as trace gases. जो जितनी भी रिमेनिंग जितनी भी गैसेस बच गई हैं वो ट्रेस गैसेस जो है उसको बोला जाता है। Among which are the green house gases principally carbon dioxide, methane, nitrous oxide and ozone. ठीक है, ये जितनी भी गैसेस हैं ये मेनली क्या है, ये ग्रीन हाउस गैसेस हैं। ठीक है, ग्रीन हाउस जो है, अ, का कॉन्सेप्ट जो है वो मैं, मैं बाद में आपको किसी लेक्चर में जिसमें क्वेश्चन आएगा उसमें ग्रीन हाउस का पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो मैं आपको बताने वाली हूँ, पूरा कॉन्सेप्ट। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि ग्रीन हाउस गैसेस जो है वो कौन-कौन सी है। तो ग्रीन हाउस गैसेस जो है वो है carbon dioxide, methane, nitrous oxide and ozone. ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं बिसाइड्स आर्गन, जो आर्गन है उसके अलावा ऑलरेडी हमारे यहाँ पे जो ऑलरेडी मेंशन नोबल गैस है उसके अलावा और कौन-कौन सी नोबल गैसेस जो है वो एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होती है, तो वह है नियॉन, हीलियम, क्रिप्टॉन, जेनॉन। ये भी थोड़ा थोड़े से अमाउंट में, बहुत ही लिटिल अमाउंट में एटमॉस्फेयर में ये भी गैसेस प्रेजेंट होती हैं। These are called noble gases. ठीक है, यहाँ पे एक डायग्राम मेंशन किया है जिसमें कंपोजिशन ऑफ एयर जो है वो परसेंटेज वाइज जो है वो मैंने यहाँ पे शो करने की कोशिश की। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नाइट्रोजन जो है उसका जो परसेंटेज है वो कितना है, सबसे ज़्यादा है, दैट इज 78%। एंड यहाँ पे ऑक्सीजन जो है वो 20.9% है, कहीं कहीं पे 21% भी मेंशन होता है। ठीक है, तो twenty one, twenty, uh, point nine percent approximate है 21। देन इसके बाद आर्गन होता है गैसेस। ठीक है, इसके बाद जो होता है वो अदर गैसेस है। एंड सबसे कम अमाउंट में जो गैसेस मिलती है वो है गैस मिलती है वो है carbon dioxide, that is 0.03%। ठीक है, यहाँ से आप देख सकते हो इसका पूरा डायग्राम। और ये आपको परसेंटेज जो है वो याद होना ज़रूरी है क्योंकि अक्सर ये क्वेश्चन जो है वो हमारे एग्जाम्स में आते रहते हैं कि एयर में इस गैस का कितना कंसंट्रेशन है, इस गैस का कोई पर्टिकुलर गैस के बारे में पूछ सकते हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट और मेन गैसेस हैं उसके बारे में आपको पता होना बहुत ज़रूरी है।
बारे में। इसके बाद हम बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन के बारे में, जिसमें दिया है which one of the following is not a bleaching agent. तो इसमें आप देख सकते हो कि ऑप्शंस क्या-क्या है। इसमें आपको ऑप्शन दिया गया था sodium hypochlorite, calcium hypochlorite, hydrogen peroxide and hydrogen sulphide. So ये आपके एनटीपीसी में आया हुआ क्वेश्चन है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये, अ, ये जो क्वेश्चंस आते हैं ये ब्लीचिंग एजेंट से रिलेटेड एक दो क्वेश्चन आ सकता है आपके पेपर में, क्योंकि ब्लीचिंग पाउडर का क्वेश्चन तो कंपलसरी है, आता ही है, किसी ना किसी सेट में आपको ये देखने मिलता ही है ब्लीचिंग पाउडर का क्वेश्चन। सो यहाँ पे क्या-क्या आपको ऑप्शन दिया था, आपको ऑप्शन दिया था यहाँ पे sodium hypochlorite, calcium hypochlorite, hydrogen peroxide and hydrogen sulphide. तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, इसमें से कौन सा ब्लीचिंग एजेंट नहीं है, तो इसमें से ब्लीचिंग एजेंट जो है वो हाइड्रोजन सल्फाइड जो है वो ब्लीचिंग एजेंट नहीं होता है, ठीक है। बाकी के जो तीनों हैं, अ, वन टू थ्री वो ब्लीचिंग एजेंट का काम कर सकते हैं। तो आइए हम देखते हैं ये जितने भी ऑप्शंस जो गिवन है उसकी प्रॉपर्टीज, यूजेस और उसके स्ट्रक्चरल फॉर्मूला को थोड़ा देखते हैं, ताकि हमें जो है वो एग्जाम के लिए हम पूरी तरीके से प्रिपेयर हो सके, ठीक है। हमें सारा एनालिसिस करना है, सारे के सारे ऑप्शंस जो हैं वो एनालिसिस करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि हो सकता है कि आपके अपकमिंग एनटीपीसी या फिर किसी और एग्जाम में आपके इसमें से कोई ना कोई क्वेश्चन जो है वो आ जाए। So let's start with sodium hypochlorite. तो यहाँ पे मैंने एक्स्ट्रा बिट्स में आपको सोडियम हाइपोक्लोराइट की सारी की सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन यहाँ पे मेंशन की है। यहाँ पे आप देख सकते हो sodium hypochlorite is a chemical compound with the chemical formula NaClO। तो यहाँ पे जो हाइपोक्लोराइट है उसका फॉर्मूला क्या होता है सोडियम हाइपोक्लोराइट का, NaClO। इसके बाद हम बात करते हैं कि इसको लिक्विड ब्लीच भी कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट है कि, अ, हो सकता है कि ऐसा क्वेश्चन आए कि लिक्विड ब्लीच इसमें से किसको कहते हो, तो उसका आंसर होगा सोडियम हाइपोक्लोराइट। ना इसके बाद इसमें होता क्या है, it consist of hypochlorite ion and sodium cation. तो इसमें हाइपोक्लोराइट जो होगा वो एनायन होता है, इसका मतलब है हो जाएगा ये सी एल ओ माइनस, क्योंकि ये क्या है, ये एनायन है, और सी एल जो है वो क्या हो जाएगा, वो एनायन हो जाएगा, यहाँ पे ये माइनस में होगा। और यहाँ पे सोडियम जो होता है, सोडियम में पॉजिटिव चार्ज होता है, इसलिए वो कैटायंस जैसा बिहेव करेगा, Na plus. इसके बाद हम बात करते हैं कि इसमें, अ, ये जो है ये यूजली अपीयरेंस इसका कैसा होता है, तो इसका जो यूजली अपीयरेंस होता है वो होता है pale greenish yellow dilute solution होता है। इसका कलर जो होता है वो थोड़ा सा ग्रीनिश येलो कलर होता है इसका। And it is an anhydrous unstable compound जो कि एक्सप्लोसिवली डिकम्पोज होता है। तो इसका जो डिकम्पोजिशन होता है वो थोड़ा सा, क्योंकि ये अनस्टेबल कंपाउंड है इसीलिए थोड़ा सा विस्फोटक होता है। इसके बाद हम बात करते हैं कि it has a sweetish and chlorine like odour. तो इसका जो स्मेल होता है वो क्लोरीन जैसा होता है, क्योंकि इसमें क्लोरीन का प्रेजेंस है इसीलिए इसका स्मेल जो है वो क्लोरीन जैसा है। इसके बाद अगर हम बात करें कि ये वाइडली यूज्ड कहाँ पे होगा, तो ये डिसइंफेक्टेंट या फिर क्लीनिंग एजेंट की तरह ये बहुत ज़्यादा यूज होता है। लाइक सैनिटाइजर्स वगैरह में ये काफ़ी चीप सैनिटाइजर है, इसीलिए इंडस्ट्री लेवल में इसको मशीन्स को क्लीन करने के लिए और उनके पूरे इक्विपमेंट्स को क्लीन करने के लिए ये सारे के सारे सोडियम हाइपोक्लोराइट जो है वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं इंडस्ट्री लेवल पे। इसके बाद हम बात करते हैं कि ब्लीचिंग एजेंट जैसा भी काम करता है, जैसे कि हमारा क्वेश्चन ही पूछा गया था कि which is not a bleaching agent, तो सोडियम हाइपोक्लोराइट जो है वो तो ब्लीच है ही, ठीक है। इसके बाद it is widely used household chemical and it also has deodorising property. तो इसकी जो प्रॉपर्टी है वो थोड़ी सी ऐसी है कि इसमें जो स्मेल होता है वो थोड़ा सा अच्छा होता है, मतलब थोड़ा सा स्वीट स्मेल होता है, ठीक है। इसके अलावा ये आयनिक कंपाउंड फॉर्म करता है क्योंकि इसमें कैट आयन है, ठीक है, जो कि एन, एन ए प्लस है यहाँ पे कैट आयन, और यहाँ पे सी एल ओ माइनस है, हाइपोक्लोराइड एनायन यहाँ पे है। तो ये दोनों जब बॉन्डिंग करेंगे तो कुछ इस तरीके का बनेगा, N A C L O होगा, ठीक है। तो ये आयनिक बॉन्डिंग जो है वो फॉर्म करेंगे। It is soluble in water, तो ये वाटर में सोल्यूबल भी रखता है, सोल्यूबिलिटी, इसीलिए इसको वाटर में डाइल्यूटेड फॉर्म में यूज़ किया जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं कि इसका जो प्रोडक्शन किया गया था या फिर इसको जो डिस्कवर किया था वो किसने किया था। Produce by Claude Louis Berthollet of France in the year 1789। तो ये जो कंपाउंड है इसका जो डिस्कवरी किया था वो किया था Claude Louis Berthollet of France ने, और ईयर क्या था 1789 में इसकी डिस्कवरी की गई थी। और इस कंपाउंड को किस तरीके से ऑब्टेन किया था, by passing the chlorine gas through potash lye solution. Basically lye क्या होता है, लाई एक मेटल हाइड्रोक्साइड होता है जो कि ऑब्टेन किया जाता है वुड एशेस की लीचिंग से। लीचिंग मतलब होता है एक्सट्रैक्ट करना या फिर फिल्टर करना, या फिर हम बात कर सकते हैं किसी स्ट्रॉन्ग एल्कली को लीच करके भी लाई सोल्यूशन जो है वो ऑब्टेन किया जाता है। तो लाई जो है वो बेसिकली सोल्यूबल होता है वाटर में, ठीक है। जैसे कि हम बात कर सकते हैं कॉस्टिक सोल्यूशन का सोल्यूशन हो गया, कॉस्टिक जो सोडा होता है उसका सोल्यूशन, तो ये सारे जो होते हैं ये लाई सोल्यूशन कहलाते हैं। तो यहाँ पे पोटाश लाई सोल्यूशन जो है वो यूज़ किया जाता है और उससे क्लोरीन गैस को पास किया जाता है, तब जाके क्या बनता है, सोडियम हाइपोक्लोराइट बनता है। इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे industry, it can be synthesize by the Hooker process. Industrially अगर हम बात करें तो ये हुकर प्रोसेस जो है उससे ये बनाया जाता है इंडस्ट्री लेवल पे, और इस प्रोसेस में dilute sodium hydroxide is made to react with chlorine gas. तो डाइल्यूट जो सोडियम हाइड्रोक्साइड है उसको क्लोरीन गैस के साथ क्या किया जाता है, रिएक्ट करवाया जाता है, और वो जनरेट करता है N A C L O plus sodium chloride plus water. तो यहाँ पे जो रिएक्शन बनता है वो कैसे बनेगा, यहाँ पे रिएक्शन बनेगा, यहाँ पे, अ, डाइल्यूट सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है उसको यहाँ पे प्लस यहाँ पे क्लोरीन गैस के साथ रिएक्ट कराया जाएगा, और यहाँ पे जो बनता है वो बनता है N A C L O plus N A C L that is common salt और प्लस यहाँ पे वाटर का फॉर्मेशन होता है। तो यही बेसिकली क्या है, हुकर प्रोसेस है। यही हुकर प्रोसेस का केमिकल रिएक्शन है जो कि मैंने, अ, as an formula, chemical formula जो है वो मैंने आपको रिप्रेजेंट कर दिया है, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं इसके बाद इसके स्ट्रक्चर के बारे में।
So structure of sodium hypochlorite आप यहाँ पे देख सकते हो, ये पूरा स्ट्रक्चर है सोडियम हाइपोक्लोराइड का। तो Na plus में पॉजिटिव आयन होगा और यहाँ पे ClO minus, जब ये दोनों कंबाइन होंगे तो बनेगा सोडियम हाइपोक्लोराइड। सो यही इसका स्ट्रक्चर है जो कि बहुत थोड़ा सा सिंपल है। अब यहाँ पे हम इसके प्रॉपर्टीज के बारे में बात करते हैं। तो प्रॉपर्टीज जो है सोडियम हाइपोक्लोराइड की वो क्या-क्या है, चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे सोडियम हाइपोक्लोराइड का जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है वो है NaClO। तो यही आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि सोडियम हाइपोक्लोराइड को किस तरीके से आप केमिकल फॉर्मूला जो है उससे आप डिनोट कर सकते हो, तो ये है NaClO। इसके बाद हम इसकी मॉलिक्यूलर वेट के बारे में बात करते हैं। तो इसका जो मॉलिक्यूलर वेट है वो कितना है, 74.44 ग्राम पर मोल, और इसका जो डेंसिटी है वो है 1.11 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। इसके बाद हम इसकी बात करते हैं बॉइलिंग पॉइंट के बारे में। इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो कितना है, 101 डिग्री सेल्सियस, और मेल्टिंग पॉइंट जो है वो है 18 डिग्री सेल्सियस। ये प्रॉपर्टीज जो है वो आप एक बार रीड आउट जरूर कर लीजिएगा। हो सक-, हो सकता है किसी ना किसी एग्जाम में ये प्रॉपर्टीज जो है उसमें से एक क्वेश्चन जो है वो आ सकता है। इसके बाद हम इसके यूजेस के बारे में बात करते हैं। तो यूजेस ऑफ सोडियम हाइपोक्लोराइड जो है वो क्या-क्या है देख लेते हैं। डेली यूजेस के जो प्रोडक्ट्स होते हैं उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन जो है वो ज़रूर आएगा आपके एग्जाम में। तो ब्लीचिंग पाउडर हो गया, सोडियम हाइपोक्लोराइड हो गया। अभी ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में होने के कारण बिकॉज ऑफ कोरोना वायरस तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इन कंपाउंड्स के बारे में जानना। सो इनके यूजेज जो है वो एकदम आप ज़रूर से इसके यूजेज जो है वो बिल्कुल याद करिएगा। सो इसका पहला जो यूजेज है वो क्या है, तो it is use as a key key ingredient and laundry bleach. So laundry bleach में इसको बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट होता है ये लॉन्ड्री ब्लीच में। इसके अलावा ये तो हमें पता ही है कि एक ब्लीचिंग एजेंट है और ये टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में जो है वो काफ़ी ज़्यादा यूजेज में आता है, यूज में आता है। और सो, अब हम बात करते हैं कि it is use as an oxidising agent. तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है देख लेते हैं। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या है, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो होता है उसमें क्या होता है, ये ऐसे सब्सटेंस होते हैं जिनके पास एबिलिटी होती है ताकि वो ऑक्सीडाइज करे अदर सब्सटेंसेस को, ताकि वो इलेक्ट्रॉन जो है उसको एक्सेप्ट कर सके। और कुछ कॉमन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो है वो कौन-कौन से होते हैं, तो वो होता है ऑक्सीजन एंड वो होता है हाइड्रोजन पेरोक्साइड, ठीक है। या फिर आप बा-, बात कर सकते हैं हेलोजन्स जो है वो भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करता है या फिर ऑक्सीडाइजर्स जो है वो कहलाते हैं। तो ये है ऑक्सीडाइजर्स। इसके बाद हम बात करते हैं it is use in detergent industries also. तो डिटर्जेंट इंडस्ट्रीज में भी सोडियम हाइपोक्लोराइड जो है वो यूज होता है। इसके बाद ये पेट्रोलियम जो प्रोडक्ट्स होते हैं उसको रिफाइन करने में भी इसको यूज किया जाता है। इसके अलावा ये पेपर इंडस्ट्रीज में यूज होता है। जो वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट है उसमें भी सोडियम हाइपोक्लोराइट का यूज़ होता है, क्योंकि एक, एक डिसइंफेक्टेंट की तरह भी काम करता है। इसके बाद जब इम्पोर्टेंट जो एक डिस्कवरी जो हुई थी वो किसने की थी सोडियम हाइपोक्लोराइट की, वो किया था सोडियम हाइपोक्लोराइट का जो डिस्कवरी था वो किया था फ्रेंच केमिस्ट जिनका नाम था बर्थ ओलेट इन जेविल, जो कि पेरिस के आउटस्कर्ट्स में पड़ता है, और किया था 1787 के टाइम पे। तो ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए जानना। जितने भी आ, मैंने पहले ही आपको बोला है, जितने भी डिवाइसेस हैं, जितने भी कंपाउंड्स हैं, जितने भी एलिमेंट्स हैं, उनकी डिस्कवरी जो है वो ज़रूर से आपका एक क्वेश्चन तो है उससे फंसेगा ही फंसेगा। सो इनके बारे में जानना आपके लिए ज़रूरी है। इसके बाद हम बात करते हैं कैल्शियम हाइपोक्लोराइट के बारे में, जो हमारा सेकेंड ऑप्शन था। तो कैल्शियम हाइपोक्लोराइट जो है वो एक केमिकल कंपाउंड है जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो है वो क्या होता है, that is C A C L O whole twice and it is commonly referred to as bleaching powder या फिर कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड और ब्लीचिंग पाउडर जो है इसके ऑल्टरनेटिव नेम्स हैं किसके, कैल्शियम हाइपोक्लोराइट के। एंड ये कैसे बनता है, तो it is an ionic compound that is made of a calcium cation C A two plus, क्योंकि कैल्शियम के ऊपर जो आयन होता है, जो कैट, जो कैल्शियम कैटायन होता है वो होता है C A two plus and two hypochlorite anions. तो एनायंस जो होते हैं वो होते हैं जिनमें नेगेटिव चार्ज होता है। सो यहाँ पे दो हाइपोक्लोराइड आयंस और एक कैल्शियम कैटायन, अगर ये दोनों ही मिलके एक जो आयनिक कंपाउंड बनाएंगे तो वही बनता है कैल्शियम हाइपोक्लोराइट। इसके बाद despite being quite stable at room temperature, calcium hypochlorite slowly de- uh, decomposes in moist environment, giving it a characteristic chlorine smell. तो ये देखो, ये रूम टेम्परेचर में तो स्टेबिलिटी रखता है, लेकिन जैसे जैसे ये थोड़ा सा वातावरण या फिर बोल सकते हो एनवायरनमेंट थोड़ा सा जब नमी आ जाए या मॉइस्ट एनवायरनमेंट हो जाए, उस कंडीशन में धीरे धीरे डिकम्पोज होने लगता है। मतलब ये कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस को ब्रेक डाउन करके सिंपलेक्स सब्सटेंसेस में कन्वर्ट होना स्टार्ट कर देता है और इसकी क्लोरीन स्मेल जो है ये छोड़ना स्टार्ट करता है बिकॉज इसमें क्लोरीन जो है वो प्रेजेंट होता है। इसके बाद हम बात करते हैं कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड जो होता है वो प्रोड्यूस होता है इंडस्ट्रियल स्केल में by reaction of chlorine gas with calcium hydroxide. तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और क्लोरीन जो है जब वो दोनों आपस में रिएक्ट कराए जाएंगे तभी कैल्शियम हाइपोक्लोराइट जो है उसका फॉर्मेशन होता है। और ये कब डिस्कवर हुआ था, तो 1798 में जो टेनेंट थे इंग्लैंड के, उन्होंने एक सोल्यूशन प्रिपेयर किया था कैल्शियम हाइपोक्लोराइट का और इनएक्सपेंसिव लाइम के साथ क्लोरीन का रिएक्शन कराया था और तब जाके ये बना था कैल्शियम हाइपोक्लोराइट। इसके बाद हम इसके स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं। तो इसका जो स्ट्रक्चर है आप देख सकते हो, थोड़ा सा सिंपल स्ट्रक्चर है क्योंकि यहाँ पे सिंगल बॉन्डिंग्स जो है वो दिख रही है, ठीक है। यहाँ पे सिंगल बॉन्डिंग है, कैल्शियम है और कैल्शियम के साथ यहाँ पे ऑक्सीजन की बॉन्डिंग है और क्लोरीन की भी बॉन्डिंग आप देख सकते हो।
इसके बाद हम इसकी प्रॉपर्टीज के बारे में बात करते हैं। इसकी जो प्रॉपर्टी है उसमें सबसे पहले तो इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ही बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बोल सकते हो केमिकल फॉर्मूला। तो इसके बाद मॉलिक्यूलर वेट इसका क्या होता है देख लेते हैं, that is 142.98 grams पर मोल, ये इसका मॉलिक्यूलर वेट है। एंड इसका जो डेंसिटी होता है 20 डिग्री सेल्सियस में वो कितना है, that is 2.35 grams पर क्यूबिक सेंटीमीटर। सो एक बार इसको रीड आउट जरूर कर लीजिएगा। इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो होता है 373 केल्विन और इसका सेल्सियस स्केल में जो, अ, मेल्टिंग पॉइंट है वो होता है 100 डिग्री सेल्सियस। कितना होता है? 100 डिग्री सेल्सियस। इसके बाद हम इसके बॉइलिंग पॉइंट की बात अगर करें तो बॉइलिंग पॉइंट जो होता है वो होता है 448 केल्विन और अगर सेल्सियस स्केल की बात करें तो सेल्सियस स्केल में होता है 175 डिग्री सेल्सियस। इसके बाद ये इंपॉर्टेंट है कि इसके यूजेस क्या है, तो यूजेस ऑफ कैल्शियम हाइपोक्लोराइट क्या-क्या है देख सकते हैं। यहाँ पे कैल्शियम हाइपोक्लोराइट जो है वो किचन्स में यूज किया जाता है ताकि डिसइंफेक्ट किया जा, जा सके जितने भी इक्विपमेंट्स है किचन में, जितने भी यूटे-, यूटेंसिल्स तो नहीं बट इक्विपमेंट्स या फिर सरफेसेस की अगर हम बात करें उसके लिए आप यूज करते हो कैल्शियम हाइपोक्लोराइट। और इसके अलावा इसके जो कॉमन यूजेस होते हैं वो होते हैं बाथरूम क्लीनर्स में यूज कर सकते हो आप, या फिर हाउस होल्ड में जो डिसइंफेक्टेंट जो स्प्रेज वगैरह है उसमें आप यूज कर सकते हो, एल्गीसाइड्स की तरह यूज कर सकते हो, हर्बिसाइड्स की तरह, और लॉन्ड्री डिटर्जेंट के लिए ब्लीचिंग पाउडर जो है वो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है। इसके बाद जो कैल्शियम हाइपोक्लोराइट है उसको आप हैलोफॉर्म रिएक्शन में भी यूज करते हो ताकि आप क्लोरी-, क्लोरोफॉर्म जो है उसका प्रोडक्शन कर सको। एंड इसको आप यूज करते हो डिसइंफेक्ट करने के लिए वेस्ट वाटर और ड्रिंकिंग वाटर दोनों को, क्योंकि इसमें क्लोरीन जो है उसकी अवेलेबिलिटी जो है वो ज़्यादा होती है, हाई होती है। इसके बाद इसको और भी हम कहाँ यूज़ करते हैं, इसको हम यूज़ करते हैं स्विमिंग पूल्स में ताकि वाटर बॉडीज जो है स्विमिंग पूल की उसको सैनिटाइज कर सके एंड जितने भी उसमें जर्म्स हैं उसको हम डिस्ट्रॉय कर सके। तो ब्लीचिंग पाउडर का वहाँ पे भी यूज़ होता है। इसके बाद इसकी डिस्कवरी के बारे में अगर हम बात करें तो इसका जो डिस्कवरी हुआ था वो टेनेंट ने किया था, एक्सपेरिमेंट किया था सोल्यूशन ऑफ क्लोरीन और मिल्क ऑफ लाइम के साथ 1798 में, और उसके बाद उन्होंने स्लेक लाइम को क्लोरीन के साथ जब बनाया या फिर रिएक्ट कराया तो एक सॉलिड ब्लीचिंग पाउडर जो है वो उनको मिला और ये पहला ब्लीचिंग पाउडर था जो कि, अ, सॉलिड फॉर्म में था, क्लोरीन ब्लीच था जो सॉलिड फॉर्म में था और इसको हम इजीली जो है वो ट्रांसपोर्ट कर सकते थे। तो this was the first. Okay, इसके बाद हम बात करेंगे हाइड्रोजन पेरोक्साइड के बारे में। तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो है वो एक केमिकल कंपाउंड है जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होता है या फिर बोल सकते हो chemical formula that is H two O इसका केमिकल फॉर्मूला है और इन इट्स प्योर फॉर्म ये बहुत ही ज़्यादा वेरी पेल ब्लू लिक्विड का होता है ये, और ये थोड़ा सा इसकी जो विस्कोसिटी होती है जिसको हम घनत्व बोलते हैं ये वाटर से थोड़ी ज़्यादा होती है। इसके बाद हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो है वो सिंपल पेरोक्साइड होता है जिसमें ऑक्सीजन ऑक्सीजन का सिंगल बॉन्ड होता है, तो ये सिंपल पेरोक्साइड है और ये भी एज एन, अ, ऑक्सीडाइजर जो है वो यूज़ किया जाता है। मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है कि ऑक्सीडाइजर क्या होते हैं। एंड ब्लीचिंग एजेंट और एंटीसेप्टिक के लिए भी आप हाइड्रोजन पेरोक्साइड को यूज़ कर सकते हो। इसके बाद कॉन्सेंट्रेटेड हाइड्रोजन पेरोक्साइड या हाई टेस्ट पेरोक्साइड एक रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज है जिसको हम रॉकेट्स के प्रोपेलेंट या फिर बोल सकते हो फ्यूल्स एज अ फ्यूल भी हम उसको यूज कर सकते हैं। और ये केमिस्ट्री, इसकी जो केमिस्ट्री है वो डोमिनेट करती है by the nature of its unstable peroxide bond. तो ये काफ़ी ज़्यादा इसका जो पेरोक्साइड बॉन्ड है थोड़ा अनस्टेबल होता है हाइड्रोजन पेरोक्साइड, और ये धीरे-धीरे क्या होता है डिकम्पोज होने लगता है लाइट की प्रेजेंस में। तो इसी इंस्टेबिलिटी के कारण जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड होता है वो टिपिकली जो है उसको स्टोर किया जाता है किसमें, वीक एसिड सोल्यूशन में और एक डार्क कलर की बॉटल में। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आई थिंक ये क्वेश्चन previous year paper में भी आया होगा कि आया है आई थिंक, अ, कि ये जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड है इसको आप किस, अ, एसिडिक सोल्यूशन, स्ट्रॉन्ग या फिर वीक एसिडिक सोल्यूशन के साथ किस कलर की बॉटल में आप रख सकते हो, वेदर इट इज डार्क और लाइट। तो यहाँ पे हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो है उसको आप डार्क कलर की बॉटल में रखते हो, तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना। इसके बाद हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो है वो बायोलॉजिकल सिस्टम्स जो कि हमारी ह्यूमन बॉडी है उसमें भी पाया जाता है। जितने भी एंजाइम्स जो कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड को डिकम्पोज करते हैं उनको हम पेरोक्सीडेजेस कहते हैं, दैट इज पेरोक्सीडेजेस। ठीक है, इसके बाद हम इसके प्रॉपर्टीज के बारे में अगर बात करें तो इसका जो केमिकल फॉर्मूला होता है वो होता है एच टू ओ टू। एंड इसका जो अपीयरेंस होता है, जैसे कि हमने देखा ही, इसका जो अपीयरेंस है वो पेल ब्लू कलर का होता है ओरिजिनली, लेकिन ये सोल्यूशन में अगर होगा तो ये कलरलेस हो जाएगा। इसके बाद इसका जो ओडर होता है वो काफ़ी ज़्यादा शार्प होता है, जिसको हम तीखा बोल सकते हैं, ठीक है। एंड इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो है minus zero point four three degree Celsius. And अगर फ़ारेनहाइट में बात करें तो thirty one point two three degree Fahrenheit and kelvin में two seventy two point seven two kelvin. इसके बाद सेकेंड इसकी बात करें इसकी प्रॉपर्टी तो वो है बॉइलिंग पॉइंट। तो बॉइलिंग पॉइंट जो है इसका कितना है one fifty point two degree Celsius. अगर फ़ारेनहाइट स्केल में बात करें तो three zero two point four degree Fahrenheit and kelvin में होता है four twenty three point three kelvin. इसकी जो सॉल्युबिलिटी होती है वाटर में वो होती है मिसिबल। मिसिबल का मतलब होता है विलयशील होता है ये, इसको मैं हिंदी में भी थोड़ा लिख देती हूँ, विलयशील होता है। मिसिबल का मतलब विलयशील, ठीक है। अब हम बात करते हैं सॉल्युबिलिटी जो होती है इसकी क्या होती है, तो ये ईथर और अल्कोहल में तो सोल्यूबल होता है, लेकिन ये पे-, अ, पेट्रोलियम जो है उसमें थोड़ा सा इनसोल्युबिलिटी रखता है, पेट्रोलियम में सोल्यूबल नहीं होता है। इसके बाद इसका जो स्ट्रक्चर है आप देख सकते हो, यहाँ पे, अ, सिंगल बॉन्डिंग है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन की यहाँ पे सिंगल बॉन्डिंग देख सकते हो आप। तो यहाँ पे जो इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बन जाता है वो होता है एच टू ओ टू। इसके बाद इसके यूजेस के बारे में अगर हम बात करें तो in daily life it is use as a hair bleach and as a mild disinfectant and antiseptic की तरह भी ये मार्केट में सोल्ड होता है, जिसको हम परहाइड्रोल भी बोलते हैं, ठीक है। अब it is use to manufacture chemicals like sodium perborate and percarbonate, जो कि हाई क्वालिटी के जितने भी डिटर्जेंट्स हैं उसमें ये केमिकल्स जो होते हैं वो यूज करते हैं, और उसके लिए यूज किसको किया जाता है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड को यूज किया जाता है इन केमिकल्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए। इसके बाद इसका जो नेक्स्ट यूज है वो क्या है, that is it is used in the synthesizes of hydroquinone, tartaric acid and certain food products and pharmaceutical, uh, cephalosporin. तो सिफालोस्पोरिन जो है वो एक लार्ज ग्रुप के एंटीबायोटिक्स होते हैं, ठीक है, जिसको आप फंगल, एक फंगस अमोनियम, ये जो फंगस होते हैं, ये फंगस जो है इसको पहले हम सिफेलोस्पोरियम कहते थे, और ये, अ, जो, अ, एंटीबायोटिक का जो ग्रुप है, अ, इस फंगस से जो बनाया गया है वो बैक्टीरिया को किल करने के लिए काफ़ी यूजफुल है, और ये पेनिसिलिन जो है उसकी तरह ये वर्क करता है। तो सिफेलोस्पोरिन जो है इसकी इंफॉर्मेशन मैंने आपको दे दी। इसके बाद ये, अ, इंडस्ट्रीज में भी यूज होता है as a bleaching agent like textile या फिर पेपर पल्प, लेदर या फिर ऑयल फ्लैट्स वगैरह, फैट्स बनाने में भी इसको यूज किया जाता है इंडस्ट्रीज में। इसके बाद हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो है इसको आप यूज करते हो for creating organic peroxide based explosives, जैसे कि एसीटोन पेरोक्साइड। तो इसको पेरोक्साइड बेस्ड जितने भी एक्सप्लोसिव्स बनते हैं उसमें भी आप हाइड्रोजन पेरोक्साइड को यूज करते हो। इसके बाद हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो है वो यूज किया जाता है certain waste water treatment process के लिए, ताकि जितने भी ऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज हैं वो रिमूव करा जा सके, एंड इसको स्टरलाइजेशन के लिए हाइड्रोजन पेरोक्साइड भी यूज किया जा सकता है क्योंकि एक एंटीसेप्टिक की तरह वर्क करता है। इसके बाद एक और इसका इंपॉर्टेंट यूज है, that is hydrogen peroxide is also use for tooth whitening. तो ये टूथ को वाइट करने के लिए भी यूज हो सकता है, एंड ये आपके कुछ जो टूथपेस्ट होते हैं, जो वाइटनिंग टूथपेस्ट आप देख सकते हो, उसके कंटेंट में आप जरूर देखोगे कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो है वो मेंशन है। सो, ये था हाइड्रोजन पेरोक्साइड के बारे में। और इसकी डिस्कवरी जो थी वो किसने की थी तो देख लेते हैं। इसकी डिस्कवरी जो थी वो की थी 1818 में बाय लुइस जैक्विस थर्नार्ड, एंड इसको बेरियम पेरोक्साइड के साथ नाइट्रिक एसिड जब, अ, रिएक्ट कराया था तब हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो है वो प्रोड्यूस किया था।
सल्फाइड के बारे में बात करते हैं जो कि हमारा लास्ट ऑप्शन था और हमारा आंसर भी था। तो ये केमिकल कंपाउंड है with the formula H2S, ठीक है। ये कलरलेस चैल्कोजन हाइड्राइड गैस है with the characteristic foul odour of rotten eggs. तो चैल्कोजन्स क्या होते हैं? तो पीरियोडिक टेबल की जो ऑक्सीजन फैमिली है जिसमें सेलेनियम, टेलेनियम या फिर पोलोनियम जो कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट है और ऑक्सीजन है, सल्फर है, ये सारे जितने भी एलिमेंट्स हैं वो इस, अ, हमारे ऑक्सीजन फैमिली जो है उसमें, अ, पाए जाते हैं। हमारे पीरियोडिक टेबल में अगर आप देखोगे ग्रुप नंबर 16 जो है उसमें होती है ऑक्सीजन फैमिली, तो वो कहलाते हैं, वो जो ग्रुप कहलाता है वो चैल्कोजेंस भी कहलाता है। तो ये इसका जो स्मेल होता है ये काफ़ी ज़्यादा मतलब, अ, रॉटन एग जैसा होता है, मतलब सड़ा हुआ जो अंडा होता है उसकी तरह इसका स्मेल होता है। ये काफ़ी पॉइजनस भी है, थोड़ा कोरोसिव और फ्लेमेबल भी होता है। इसके बाद हाइड्रोजन सल्फाइड जो है वो प्रोड्यूस किया जाता है from the microbial breakdown of organic matter in absence of oxygen gas such as in swamps and sewer. तो स्वैम्स क्या होते हैं? एक्चुअली स्वैम का मतलब होता है दलदल, ठीक है। अगर हम आप, अ, मैं आपको इसको हिंदी में अगर बताऊं तो इसका मतलब होता है दलदल, स्वैम का मतलब होता है दलदल, ठीक है। तो स्वैम्स या फिर सीवर्स वगैरह जो है उसमें जो है हाइड्रोजन सल्फाइड को प्रोड्यूस कर सकते हैं। In absence of oxygen gas जो है जो प्रोड्यूस होता है माइक्रोबियल ब्रेकडाउन, मतलब माइक्रोब्स जो है वो ब्रेकडाउन करते हैं ऑर्गेनिक मैटर को, तो यही जो रिएक्शन है वो कहलाता है एनारोबिक डाइजेशन, और ये सल्फेट रिड्यूसिंग जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं ये कैरिड आउट करते हैं। इसके बाद हाइड्रोजन सल्फाइड जो है ये ऑकर हो सकता है कहाँ पे? वोल्केनिक गैसेस में, नेचुरल गैसेस में, या फिर some source of well water, मतलब जो कुएं का पानी है उसमें भी ये प्रोड्यूस करता है और उसको यूज किया जाता है सिग्नलिंग मॉलिक्यूल्स की तरह। तो सिग्नल, सेल सिग्नलिंग होता क्या है? तो सेल सिग्नलिंग जो है मैंने यहाँ पे आपको इंफॉर्मेशन दिया है कि सेल सिग्नलिंग क्या है। तो ये कम्युनिकेशन जो हमारी बॉडी में जो कम्युनिकेट हो रहा है, ठीक है, तो ये कम्युनिकेशन प्रोसेस का ही हिस्सा है जो हमारी बॉडी को बेसिक एक्टिविटीज जो है सेल को ये गवर्न करता है या फिर इंडिकेट करता है और कोऑर्डिनेट करता है मल्टीपल जितने भी अलग-अलग सेल हैं उसके एक्शंस के साथ। अगर थोड़ा सा भी, अ, सिग्नलिंग इंटरेक्शंस में अगर एरर आ जाए या फिर सेलुलर इंफॉर्मेशन जो है उसमें थोड़ा सा भी एरर आ जाए तो उसके कारण क्या-क्या डिजीज हो सकते हैं? कैंसर हो सकता है, डायबिटीज हो सकता है या फिर ऑटो इम्यूनिटी की डिजीजेस जो है वो हो सकते हैं। इसके बाद इसका स्ट्रक्चर देखते हैं। यहाँ पे, अ, इसका जो हेडिंग होना चाहिए यहाँ पे सल्फाइड होगा, ये सल्फाइड, हाइड्रोजन सल्फाइड का जो है वो स्ट्रक्चर है। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे सिंगल बॉन्डिंग में यहाँ पे, अ, दो एच है तो ये हो जाता है H two S hydrogen sulphide.
अब हम इसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में अगर बात करें तो इसकी जो प्रॉपर्टी है उसमें सबसे पहले तो उसका केमिकल फॉर्मूला ही बहुत इंपॉर्टेंट है, that is H two S. And इसका जो मोलर मास होता है वो होता है 34.08 ग्राम पर मोल। एंड इसका अपीयरेंस जो है वो कैसा होता है, कलरलेस गैस होती है ये। इसका ऑर्डर जो है वो बहुत ही मतलब पंजेंट है एंड रॉटन एग जैसा होता है। एंड इसके अलावा इसकी जो डेंसिटी है वो कितनी है, that is 1.363 gram पर डेसीमीटर, क्यूबिक डेसीमीटर। फिर इसके बाद इसके मेल्टिंग पॉइंट की अगर हम बात करें तो इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो होता है माइनस एटी टू डिग्री सेल्सियस। और फ़ारेनहाइट स्केल में अगर हम बात करें that is minus one one six degree Fahrenheit. And अगर हम बात करें केल्विन स्केल में दैट इज 191 केल्विन। और अगर बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो है minus sixty degree Celsius and Fahrenheit scale में होता है minus seventy six degree Fahrenheit and Kelvin scale में है 213 केल्विन। इसके बाद हम इसके यूजेस के बारे में बात करते हैं तो यूजेस ऑफ हाइड्रोजन सल्फाइड आप देख सकते हो क्या है। यहाँ पे it is used in metallurgy for the preparation of metallic sulphides. तो मेटलर्जी में ये यूज होता है, ठीक है। मेटलर्जी क्या होता है, extracting metals from the ores, ये होता है मेटलर्जी। एंड ये मेटेलिक सल्फाइड्स वगैरह में यूज किया जाता है for the preparation of that. And it is also used in the preparation of phosphorus, oil additives and as an analytical reagent in chemical analysis. तो ये सारे इसके यूजेस होते हैं कि इसको फॉस्फोरस या फिर ऑयल एडिटिव्स में भी आप यूज कर सकते हो। इसके अलावा इसको metal separation, removal of metallic impurities या फिर for reaction with numeral numerous functional organic compounds वगैरह में भी आप इस यूज़ करते हो। तो मेनली इसका जो यूज़ होता है वो मेटल एक्सट्रैक्ट करना या फिर सेपरेशन में भी इसका यूज़ किया जाता है हाइड्रोजन सल्फाइड का। इसके बाद इसकी डिस्कवरी के बारे में अगर हम बात करें तो इसका जो डिस्कवरी किया था वो किया था स्वीडिश जो केमिस्ट थे जिनका नाम था कार्ल विल्हेम शील। इनको क्रेडिट मिलता है कि इन्होंने डिस्कवर किया था हाइड्रोजन सल्फाइड को इन 1777, ठीक है। इनने डिस्कवरी की थी किस चीज़ की, हाइड्रोजन सल्फाइड की इन्होंने यहाँ पे। इसके बाद जो फोर्थ क्वेश्चन है वो कौन सा है, चलिए देख लेते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन जो है वो है गन पाउडर मेनली कंटेन्स। तो गन पाउडर के बारे में ये क्वेश्चन है कि गन पाउडर जो है उसमें क्या होता है मेनली। तो देखो यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं, calcium sulphate, potassium nitrate, lead sulphide या फिर जिंक सल्फाइड। तो इसमें जो इसका राइट आंसर होगा वो होना चाहिए पोटेशियम नाइट्रेट, क्योंकि गन पाउडर जो है उसमें मेनली जो है वो पोटेशियम नाइट्रेट जो है उसका कॉन्सेंट्रेशन होता है। इसके बाद हम इसके एक्स्ट्रा बिट्स को देख लेते हैं। तो गन पाउडर जो है also known as black powder, To distinguish to form modern smokeless powder is the earliest known chemical explosive. तो सबसे पहले जो है सो गन पाउडर जो है वो काफ़ी अर्लीस्ट जो नोन केमिकल एक्सप्लोसिव है and it consist of a mixture of sulphur, charcoal, potassium nitrate. तो पोटेशियम नाइट्रेट का यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे इसका ये ओर है, है ना, के एन ओ थ्री जो है पोटेशियम नाइट्रेट का ओर होता है, जिसका एक और नाम क्या होता है, सॉल्ट पीटर। इसके बाद इसमें सल्फर एंड चारकोल जो है वो फ्यूल की तरह एक्ट करता है, वाइल अगर हम सॉल्ट पीटर की बात करें तो वो किस तरीके से काम करता है, ऑक्सीडाइजर की तरह काम करता है। तो बेसिकली ऑक्सीडाइजर्स क्या होते हैं, वो सब्सटेंस जिनके पास एबिलिटी होती है ताकि वो ऑक्सीडाइज करें अदर सब्सटेंसेस को to accept their electron. Oxidising agents क्या क्या है यहाँ पे, कॉमन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है oxygen, hydrogen peroxide and halogens. तो मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ ऑक्सीडाइजर्स और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो है वो ऑलमोस्ट सेम ही चीज़ है। यहाँ पे अगर हम बात करें because of its intensity property and the amount of heat and gas volume that it generates, gunpowder has been widely used as a propellant in firearms, artillery rockets, fireworks and as a blasting powder in quarrying, mining and road building. तो रोड बिल्डिंग या फिर माइन करने में इसको जो है वह एज ए एक्सप्लोजिव जो है वो यूज़ किया जाता है गन पाउडर को। और इसका डिस्कवरी जो है वो किया था चाइना ने and gunpowder was invented, यहाँ पे लिखा है कि इसको इन्वेंट किया था नाइन्थ सेंचुरी चाइना ने as one of the four great invention and spread throughout most of the Eurasia by the end of the thirteenth century. So ninth century जो है उस टाइम पे चाइना जो है उसने गन पाउडर को इन्वेंट किया। उसके बाद जो यूरेशिया वाला जो पार्ट है उसमें पूरा का पूरा स्प्रेड हो गया था by the thirteenth century and originally developed by Taoist for medically, uh, purposes and gunpowder what was first prepared for warfare around 904 AD. तो सबसे पहले जो इसको मेडिसिन पर्पस के लिए यूज़ किया गया था, मेडिसिनल पर्पस के लिए आप गन पाउडर जो है उसको डेवलप किया गया था। उसके बाद उसको वारफेयर या फिर लड़ाई वगैरह में या वॉर्स में यूज़ किया गया, कब, अराउंड नाइन्थ सेंचुरी अराउंड, है ना। तो गन पाउडर जो है इसके बारे में हमने जान लिया है। इसके बाद हम फिफ्थ क्वेश्चन जो है वो देखते हैं। तो फिफ्थ क्वेश्चन में बोला है which ailment is not related to heart. तो यहाँ पे बोला है कि ऐसा कौन सा यहाँ पे डिजीज है या फिर एलिमेंट है जो कि हार्ट से रिलेटेड नहीं है। तो यहाँ पे देखो चार ऑप्शंस हैं, aneurysm, cardiomyopathy, diphtheria, micro myocardial rupture. So myocardial rupture, diphtheria, cardiomyopathy और एन्यूरिज्म, इसमें जो है, अ, इसमें आंसर जो है वो आपको समझ में आ ही रहा होगा कि इसका जो आंसर है वो डिप्थीरिया होना चाहिए।
क्योंकि डिप्थीरिया जो है वो किसी हार्ट से रिलेटेड डिजीज़ नहीं है, डिप्थीरिया जो है वो बैक्टीरिया से होता है। सो लेट्स सी कि यहाँ पे सारे जितने भी डिजीजेस हैं उसके बारे में मैंने थोड़ा सा एलाबोरेशन यहाँ पे किया है। तो आप देखते हैं पहला डिजीज़ कौन सा था ऑप्शन में, तो पहला था एन्यूरिज्म। एन्यूरिज्म जो है वो एक एनलार्जमेंट हो जाता है। देखो एन्यूरिज्म जो है उसमें होता क्या है, तो उसमें जो आर्टरीज होती हैं, जो हमारे आर्टरियल वॉल में जो आर्टरीज होती हैं उसमें वीकनेस आने लगती है, क्योंकि जो आर्टरीज होती हैं वो बड़ी होने लगती हैं या फिर एनलार्ज होने लगती हैं, ठीक है। एंड इसके अलावा जो एन्यूरिज्म है इसमें होता क्या है, इसमें जो हमारी आर्टरी वॉल है, ठीक है, उसमें काफ़ी ज़्यादा ना, अ, वीकनेस आने लगती है। वीकनेस के कारण क्या होता है, क्योंकि वीकनेस क्यों हो रहा है, वीकनेस के कारण ये क्या करेगा, बल्ज करेगा या फिर डि-, अ, डिस्टेंशन करेगा आर्टरी का, ठीक है। धीरे धीरे उसमें क्या होने लगेगा, सूजन आने लगती है या फिर डिस्टेंशन होने लगता है, मतलब एक डिजीज़ जो है वो बनने लगता है, आर्टरीज में एक डिजीज़ कॉज होने लगता है। सो एन्यूरिज्म में ये सारी चीज़ें होती हैं। इसके बाद इसके इंपॉर्टेंट फैक्टर्स की अगर हम बात करते हैं तो एन्यूरिज्म जो है वो अफेक्ट करता है वेराइटी ऑफ आर्टरीज को। तो मोस्ट सिग्निफिकेंट एन्यूरिज्म जो होता है वो होता है जो ब्रेन और हार्ट जो है उसको जो ब्लड पहुंचाता है या फिर वहाँ से जो ब्लड कैरी करता है वो वाली जो आर्टरीज है वहाँ पे ही सबसे ज़्यादा ये एन्यूरिज्म जो है वो देखा जाता है। और जो हमारी आयोटा है या फिर आयोटिक एन्यूरिज्म है वो अफेक्ट करता है हमारी बॉडी की जो मेन आर्टरी है उसको, है ना। तो ये जो एन्यूरिज्म्स होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा ना रिस्की होते हैं। इसके बाद इसका जो रप्चर है एन्यूरिज्म का वो इंटरनल ब्लीड भी कर सकता है, so it can lead to haemorrhage also. इसके बाद इसका जो रिस्क होता है रप्चर करने का वो अलग-अलग इंडिविजुअल्स में अलग-अलग जो है वो शो होता है। Smoking and high blood pressure जो है वो मेजर रिस्क फैक्टर्स होते हैं जिसके कारण एन्यूरिज्म नाम की जो एलिमेंट है वो हो सकती है बॉडी में। और कुछ टाइप के जो एन्यूरिज्म है उसको सर्जिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है। अगर आपको इंटरनल ब्लीडिंग या फिर रप्चर हो गया है तो उसको प्रिवेंट करने के लिए डॉक्टर जो है वो ऑपरेट तभी करेंगे अगर ये एन्यूरिज्म जो डिजीज़ है उसको तभी ऑपरेट किया जाएगा जब वो लाइफ के लिए खतरा हो जाए या फिर लाइफ थ्रेटनिंग जो है वो होना स्टार्ट कर दे। इसके बाद जो नेक्स्ट डिजीज़ था वो था कार्डियोमायोपैथी। सो कार्डियोमायोपैथी यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे एक नॉर्मल हार्ट है और यहाँ पे एक कार्डियोमायोपैथिक हार्ट है। सो यहाँ पे हो क्या, होता क्या है, cardiomyopathy is a disease of the heart muscle that makes harder for your heart to pump blood to the rest of your body. तो बहुत मुश्किल, देखो हार्ट, अ, मसल्स की डिजीज़ है जो आपके हार्ट को मुश्किल कर देता है कि वो आपकी पूरी बॉडी में जो है वो ब्लड को पंप करा सके। सो कार्डियोमायोपैथी जो है वो काफ़ी ज़्यादा डेंजरस है क्योंकि इसके कारण हार्ट जो है उसमें फेलियर भी हो सकता है और जो मेन टाइप के कार्डियोमायोपैथी होते हैं वो डायलेटेड, हाइपरट्रॉफिक, रेस्ट्रिक्टिव मायोपैथी भी हो सकते हैं, कार्डियोमायोपैथी भी हो सकते हैं। इसके सिर्फ आप नाम अगर एक बार देख लो तो ये आपके लिए बहुत है। इसके बाद इसके अगर सिम्टम्स की अगर हम बात करें तो there might be no symptoms और sign in the early stages. तो अर्ली के स्टेजेस में आपको कोई सिम्टम्स या फिर कोई साइन नहीं दिखेंगे, बट जैसे जैसे डिजीज़ जो है वो, अ, अपने एडवांस स्टेज में जाएगा तो साइन एंड सिम्टम्स जो है वो यूजली जो है वो दिखने लगते हैं। तो क्या-क्या सिम्टम्स हो सकते हैं? आपको ब्रेथलेसनेस होगा। सो आज में आपको अगर आप बहुत ज़्यादा एक्सर्शन करते हो या फिर आप रेस्ट भी कर रहे हो तो भी आपको ब्रेथलेसनेस फील हो सकता है, आपकी सांस फूल सकती है। इसके अलावा आपके जो लेग्स है उसमें स्वेलिंग हो सकता है, एंकल्स और फीट में भी स्वेलिंग हो सकती है। आपका जो एब्डोमेन है क्योंकि उसमें फ्लूइड जो है वो बनता जा रहा है तो उसके कारण क्या हो रहा है, आपका एब्डोमेन में भी ब्लॉटिंग हो सकती है, या फिर आप जब लेटे हुए हो तो आपको कफ जैसा प्रॉब्लम भी हो सकता है। आपको थकावट, फेटीगनेस हो सकता है, या फिर हार्ट बीट जो है वो बहुत ज़्यादा या फिर बहुत तेज़ी से चलने लगे, या फिर आपका जो चेस्ट है उसमें प्रेशर है या फिर डिस्कम्फर्ट आपको चेस्ट में जो है। सो ये इसके सारे जो है वो सिम्टम्स हैं। अगर हम कॉजेज़ की बात करें तो इसके कुछ मेन कॉजेज़ होते हैं, जैसे कि long term high blood pressure, heart tissue damage from a heart attack, chronic rapid heart rate, heart valve problems, अगर हार्ट के वेल्व में आपकी प्रॉब्लम्स हैं तो भी हो सकता है ये disease, metabolic disorder such as obesity, thyroid disease या फिर डायबिटीज़, तो ये सारे डिजीजेज हैं तो भी आपको कार्डियोमायोपैथी की प्रॉब्लम हो सकती है। न्यूट्रिशनल डिफिशिएंसीज के कारण भी हो सकता है, जैसे कि मिनरल्स हो गए या फिर थियामीन, विटामिन बी वन, ठीक है, इसकी डिफिशिएंसी के कारण भी कार्डियोमायोपैथी की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रेगनेंसी में अगर कोई कॉम्प्लिकेशंस है तो भी हो सकता है, या फिर आप बहुत ज़्यादा अल्कोहल जो है वो बहुत सालों से अगर ले रहे हो तो भी आपको कार्डियोमायोपैथी की प्रॉब्लम हो सकती है। या फिर आयरन जो है, अगर आपके हार्ट मसल में बहुत ज़्यादा आयरन हो गया है, जिसको हम बोलते हैं हेमा, अ, हेमोक्रोमैटोसिस, जिसको हम बोलते हैं हेमोक्रोमैटोसिस, जिसको हम बोलते हैं हीमोक्रोमैटोसिस। हीमोक्रोमैटोसिस जो है वो जो है उसमें होता क्या है, उसमें आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा आयरन जो है वो बनने लगता है, तो उस कंडीशन में भी आपको कार्डियोमायोपैथी की प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। इसके बाद जो नेक्स्ट जो डिजीज़ है वो कौन सा था, वो था डिप्थीरिया। डिप्थीरिया जो है वो एक सीरियल बैक्टीरियल इन्फेक्शन है that usually affects the mucous membrane of your nose and throat. तो ये आपके म्यूकस जो मेम्ब्रेन्स होते हैं नोज और थ्रोट में, जो आपके, अ, नाक और गले में जो आपके मेम्ब्रेन्स हैं उसको ज़्यादा अफेक्ट करता है। यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पे इस पे फिगर में बनाया हुआ है। यहाँ पे क्या है, diphtheria can be treated with medications. तो डिप्थीरिया को आप मेडिकेशन, मेडिसिन लेके भी आप ट्रीट कर सकते हो, बट एडवांस स्टेजेस में डिप्थीरिया जो है वो आपके हार्ट को, आपकी किडनीज को या फिर आपके नर्वस सिस्टम को भी डैमेज कर सकता है।
Even with treatment diphtheria जो है वो डेडली भी हो सकता है, स्पेशली बच्चों में ये काफ़ी ज़्यादा डेडली होता है। इसके बाद अगर मैं इसके सिम्टम्स के बारे में बात करूँ तो diphtheria signs and symptoms usually begin 2 to 5 days after a person become infected and may include. तो जो साइंस एंड सिम्टम्स होंगे वो 2 से लेके 5 दिन के अंदर जो है वो शो होना स्टार्ट करते हैं। आपका जो थिक ग्रे मेम्ब्रेन है आपके थ्रोट और टॉन्सिल्स को वो कवर कर लिया अगर, या फिर आपका जो गला है वो बहुत ज़्यादा आपको लगे कि बैठा हुआ है या फिर बहुत ज़्यादा छिल गया है, सोर थ्रोट जिसको कहते हैं, वो अगर आपको फील हो, या फिर आपके जो ग्लैंड्स हैं जो कि आपके लिम्फ नोड्स होते हैं जो कि गले के पास होते हैं वो अगर फूल गए हों, स्वेलन हो गए हों, या फिर आपको डिफ़िकल्ट हो रहा हो ब्रीथ करने में, या फिर आपकी जो ब्रीदिंग है काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो गई हो, या फिर आपके नाक से अगर कुछ बहर जैसे फ्लूइड बह रहा हो, अगर आपकी नाक से नेज़ल डिस्चार्ज हो रहा हो जिसको हम बोलते हैं ना फीवर एंड चिल्स वगैरह अगर हो रहे हो, अगर आपको ठंड लग रही है, आपको बुखार आ रहा है, तो आपको डिप्थीरिया जो है वो हो सकता है, मतलब उसके सिम्टम्स हैं ये। इसके बाद हम इसके कॉजेज़ के बारे में बात करते हैं तो इसका जो मेन कॉज होता है वो क्या होता है, इसका मेन कॉज होता है बैक्टीरियम कॉर्निबैक्टीरियम डिप्थेरी। तो ये जो है ये बैक्टीरियल डिजीज़ है और बैक्टीरियम यूजली मल्टीप्लाई करता है on near the surface of the throat. तो हमारे गले के आसपास जो है ये बैक्टीरिया जो है वो अपने आप को मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करता है। और कॉर्नीबैक्टीरियम डिप्थेरी जो है वो स्प्रेड किस किस से हो सकता है, ये एयरबॉर्न जो हमारे ड्रॉपलेट्स हैं, जैसे कि कोई इन्फेक्टेड पर्सन है जिसको ऑलरेडी डिप्थीरिया है, अगर उसने स्नीज कर दिया या फिर कफ रिलीज किया तो उससे आपको क्या हो सकता है, कंटामिनेटेड जो ड्रॉपलेट्स हैं वो जो उसके पास जो पीपल खड़ा है उसको हो सकता है, अगर उसने उससे सांस ले ली, उस, उस एयर से अगर उसने सांस ले ली तो हो सकता है उसको। एंड कॉर्नी कॉर्नीबैक्टीरियम डिप्थेरी जो है वो स्प्रेड होता है ईजिली इसी तरीके से, अगर क्राउडेड जगह है तो वहाँ पे ये स्प्रेड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं कंटामिनेटेड पर्सनल और हाउस होल्ड आइटम्स के बारे में, जैसे कि people you occasionally catch diphtheria from handling and infected person thing such as tissues या फिर hand towels that may be contaminated with the bacteria. तो ऐसा कोई जैसे कि घर में ही अगर कोई आइटम है या फिर कोई पर्सनली कोई किसी की चीज़ है जैसे कि टावल वगैरह हो गया, अगर उसको डिप्थीरिया है और वो इन्फेक्टेड है तो इससे क्या हो सकता है, बैक्टीरिया के फैलने का चांसेस जो है किसी और पर्सन में बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं मायोकार्डियल रप्चर के बारे में। तो मायोकार्डियल रप्चर जो है वो लेसरेशन है ऑफ द वेंट्रिकल्स और आर्ट्रिया ऑफ द हार्ट। तो लेसरेशन होता क्या है, बेसिकली लेसरेशन मतलब होता है या फिर एक डीप कट बोल लो या फिर एक टीयर बोल लो जो कि स्किन में या फिर हमारे फ्लैश वगैरह में हो, तो वही होता है लेसरेशन। तो बेसिकली एक रप्चर ही है, रप्चर से ही आप समझ सकते हो कि डैमेज, ठीक है। ये हमारा जो इंटरवेंट्रिकल सेप्टम होता है या फिर बोल सकते हो यहाँ पे जो पेपिलरी मसल्स होते हैं जो हार्ट के आसपास होते हैं उसमें ये जो है ये डिजीज़ जो है वो देखा जाता है। It is most commonly seen as a serious sequela of an acute myocardial infarction. तो बेसिकली स्क्विला जो है वो एक कंडीशन है जिससे आप क्या कर सकते हो, प्रीवियस डिजीज़ या फिर कोई इंजरी जो है उस, अ, उससे ये धीरे धीरे जो है वो बढ़ के क्या हो सकता है, वो मायोकार्डियल इंफार्क्शन जिसको हम हार्ट अटैक भी बोलते हैं वो हो सकता है। मतलब ये धीरे धीरे जो है वो ग्रो करके छोटे से डैमेज से ये ग्रो करके हार्ट अटैक का तक रूप जो है वो ले सकता है। इसके बाद ये कॉज जो होता है वो हो सकता है कि ट्रॉमा के कारण भी हो जाए, कोई किसी तरह का आपको अगर सदमा लगे तो उस कंडीशन में भी ये हो सकता है। इसके बाद इसके साइंस एंड सिम्टम्स के बारे में बात करते हैं तो इसका जो सिम्टम है वो रिकरेंट या फिर परसिस्टेंट आपको क्या होगा, चेस्ट पेन होगा। अगर आपको चेस्ट पेन हो रहा है या फिर आपको सिंकोप जैसी प्रॉब्लम हो रही है, सिंकोप मतलब होता है अनकॉन्शियसनेस वाली जो फीलिंग है वो हो रहा है, या फिर आपका डिस्टेंशन हो रहा है जुगुलर वेन्स में। जुगुलर वेन होते हैं जो हमारे लार्ज नंबर ऑफ जो वेन्स होते हैं जो हमारे गले के आसपास होते हैं और जो हमारे हेड और फेस से जो ब्लड जो है वो हार्ट तक पहुंचाते हैं वो होते हैं जुगुलर वेन्स। तो जुगुलर वेन्स जो है अगर उसमें कोई प्रेशर बढ़ जा रहा है, क्योंकि जुगुलर वेन में अगर, अ, सुपीरियर वेना कावा जो है अगर उसमें कोई प्रेशर बढ़ रहा है, ठीक है, जुगुलर वेन इसकी वजह से क्या हो सकते हैं, फूल जाते हैं या फिर स्वेलन होना स्टार्ट करते हैं और इसी को हम क्या बोलते हैं, डिस्टेंशन ऑफ जुगुलर वेन। तो सडन डेथ भी हो सकती है मायोकार्डियल रप्चर के कारण and sometime preceded with no symptom. तो कोई सिम्टम ना होने के बावजूद भी हो सकता है किसी को मायोकार्डियल रप्चर जो है वो हो जाए। इसके बाद इसके जो कॉजेज हैं वो क्या है, तो मोस्ट कॉमन कॉज जो होता है वो होता है रीसेंट मायोकार्डियल इंफार्क्शन। अगर किसी को रिसेंटली किसी को अगर हार्ट अटैक आया है, माइनर हार्ट अटैक अगर आया है with a rupture typically occur 3 to 5 days after infarction, मतलब हार्ट अटैक के 2-3 दिन बाद अगर, अ, किसी को ये रप्चर हो जाए, मतलब मायोकार्डियल, अ, रप्चर जो है उनमें यूजुअली जो है वो हो सकता है। इसके बाद other causes of rupture include cardiac, अगर किसी को ट्रॉमा लगा हो या फिर एंडोकार्डिसिस हो या फिर इन्फेक्शन ऑफ द हार्ट जिसको बोलते हो एंडोकार्डिसिस, या फिर कार्डियक ट्यूमर वगैरह हो, या फिर कोई दूसरे जितने भी डिजीज़ हो हार्ट के, या फिर आयोटिक डिसेक्शन वगैरह अगर हार्ट में हो तो उस कंडीशन में भी ये जो है ये हो सकता है मायोकार्डियल रप्चर। सो आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा ये लेक्चर अच्छा लगा then please like, share and subscribe. अगर आपको इससे, अ, रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझे अपना डाउट बता सकते हो, मैं ज़रूर आपके डाउट का आंसर देने की पूरी कोशिश करूँगी। So thank you very much. आज के लिए इतना ही।